Hello viewers, how are you all doing? आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज आप और मैं साथ मिलके बनाते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी। ये रेसिपी है Apple Launji. थोड़ा सा खट्टा, थोड़ा सा मीठा, बहुत ही डिलीशियसली हम बनाने वाले हैं ये एप्पल का खट्टा मीठा रेसिपी। तो चलिए झट से शुरू करते हैं हमारा प्रोसीजर। तो बस इसके लिए मैंने चढ़ाया है कढ़ाई। कढ़ाई में मैं मेजर करके डाल रही हूँ two teaspoon of refine oil. Refine oil की जगह पे आप मस्टर्ड ऑयल भी डाल सकते हैं। मस्टर्ड ऑयल डालने से आपकी रेसिपी को मिलेगा एक बहुत अच्छा सा शार्पनेस। तो बस मस्टर्ड ऑयल डालिए या फिर रिफाइन ऑयल। जैसे ही आपकी तेल गर्म हो जाएगी उसमें हम डाल देंगे पाँच फ़ोरन हाफ टी स्पून। ये पाँच फ़ोरन मैंने घर पे ही बनाया है। जैसे ही पाँच फ़ोरन चटक जाएगी फिर हम इसमें डाल देंगे एक sprig curry leaves. Fresh curry leaves डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे ग्रीन चिली। ग्रीन चिली का अमाउंट आप अप डाउन कर सकते हैं। और फिर डाल दिया है मैंने हाफ टी स्पून ग्रेटेड जिंजर और वन पिंच डाल दिया है मैंने इसमें हींग। अब मैंने हीट को कर दिया है स्लो और डाल दिया है इसमें हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स। अब हम इसको करेंगे सौते। एक थर्टी सेकेंड सौते करने के बाद हम इसमें डाल देंगे हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जो कि है एप्पल्स। तो एप्पल्स को डालने से पहले मैंने इसके साथ कुछ किया है। जी हाँ, मैंने इसको मैरिनेट करके 15 मिनट्स तक रखा था और मैरिनेशन के लिए मैंने यूज़ किया है black salt, one four teaspoon of black pepper powder और जूस ऑफ हाफ लेमन। ऐसा करने से हमारा जो एप्पल्स है उसका रंग काला भी नहीं पड़ेगा और टेस्ट बहुत ही लाजवाब लगेगा। एप्पल्स डालने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है भिगाया हुआ मुनाका। ये मुनाका जो है ना उसका हेल्थ बेनिफिट्स बहुत अच्छा है, तो इसलिए मैंने मुनाका यूज़ किया है। आप चाहें तो इसमें नॉर्मल हमारा घर में हम इस्तेमाल करते हैं किशमिश, उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस ये दोनों डालने के बाद फिर मैं डाल रही हूँ इसमें टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट, और फिर सॉल्ट डालने के बाद डाल दिया है मैंने इसमें one fourth teaspoon of turmeric powder यानी हमारी हल्दी। ये डालने के बाद हमने थोड़ा सा मिक्स किया और, और इवनली मिक्स करने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। पानी डाल के इसको फिर दोबारा से मिक्स करूँगी तो जो एप्पल्स है वो अच्छे से कोट हो जाएगा सॉल्ट और टर्मरिक से। और फिर हम इसको करेंगे कुक। देखिए हीट का जो टेम्परेचर है वो मेंटेन ज़रूर करिएगा, नहीं तो हमारा एप्पल्स जल सकता है। तो हीट अभी स्लो में ही है और अभी मैं करूँगी हमारे एप्पल्स को कुक, इसलिए मैंने उसको ढक दिया है। ढक के मैं एप्पल्स को तब तक कुक करूँगी जब तक वो सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए सॉफ्ट होना चाहिए, ज़्यादा मशी हो जाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा, थोड़ा क्रंचीनेस तो होना ही चाहिए। तो बस मैंने चेक कर लिया कि हमारा एप्पल्स परफेक्टली कुक्ड है।
इस स्टेज पे हम क्या करेंगे? इस स्टेज पे हम इसमें डालने वाले हैं रेड चिली पाउडर। जी हाँ, मैंने हमारे टेस्ट के हिसाब से इसमें half teaspoon red chilli powder डाला है और रोस्ट करके रखा था मैंने कोरिएंडर और क्यूमिन पाउडर, उसको भी मैंने डाल दिया है हाफ टी स्पून। इसको अच्छे से कर देंगे हम मिक्स और ये सब करने के दौरान
हमने हीट को रखा है स्लो टू मीडियम। जैसे ही हमारा ये एप्पल्स कुक हो जाएगी और सारे ड्राई मसाले इसके फ्लेवर्स को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेंगे, उसके बाद हम इसमें डालेंगे स्वीटनर। जी हाँ, स्वीटनर के लिए मैंने यूज़ किया है यहाँ पे जैगरी पाउडर। ये है पाम जैगरी पाउडर जो मैं इसमें यूज़ करूँगी। आप चाहे तो इसमें शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, पर जैगरी पाउडर डालने से ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो जैगरी पाउडर दो एप्पल के लिए देखिए मैंने लिया है palm jaggery powder five tablespoon. तो आप अपने फैमिली के रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसका जो अमाउंट है वो अप डाउन कर सकते हैं। जैगरी पाउडर डालने के बाद हम इसमें लगाएंगे एक अच्छा सा मिक्स और फिर इसको हम कुक करेंगे। कुक करने के दौरान हम हीट को रखेंगे स्लो टू मीडियम और बीच-बीच में पानी डालकर हम इसको कुक करते रहेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए और इसका ग्रेवी का थिकनेस ना बढ़ जाए। इस स्टेज पे मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक सीक्रेट। ये सीक्रेट है कि हम हमारे जो launji की ग्रेवी को थिक बनाने के लिए क्या कर सकते हैं। launji की ग्रेवी को थिक करने के लिए आप जो कुक्ड और एप्पल्स हैं उसको कर लीजिए थोड़ा-थोड़ा मैश। इससे हमारी launji की जो ग्रेवी है वो ऑटोमेटिकली थिक हो जाएगी। और देखिए बस हमारी जो ये launji है वो बनकर ऑलमोस्ट तैयार है। कितना बेहतरीन सा कलर है इसका। तो मैंने कर लिया है स्विच ऑफ और launji को मैं ऐसे ही छोड़ दूंगी थोड़ी देर, ताकि जो फ्लेवर्स है वो अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले हमारे एप्पल्स और मुनाका। और फिर इसको ठंडा होने के बाद मैं सर्व करूंगी विथ राइस एंड फुल्का। आपके सहजता के लिए मैंने इसका जो इंग्रेडिएंट्स है और रिटन प्रोसीजर है वो दे दिया है, ताकि आप वीडियो के साथ-साथ इसको भी रेफर कर पाएँ और आपके घर में ये रेसिपी को कर सके रेप्लिकेट। ऐसे ही आसान घरेलू रेसिपीज़ अगर आप देखना, सीखना और आइडियाज़ लेना चाहते हैं तो मेरे चैनल को करिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को करिए क्लिक और मेरे साथ हमेशा जुड़े रहिए। Take care, bye bye, see you all.